नमस्कार दोस्तों, Competition Community के YouTube channel में एक बार फिर से आपका स्वागत है और इकोनॉमी बेस्ड करंट अफेयर लेकर मैं हूं आपके साथ आकाश सिंह। जो टाइम ड्यूरेशन हम कंसिडर करने वाले हैं वह है 29 मार्च से 11 अप्रैल, अर्थात इस समय अवधि पर जितने भी इंपॉर्टेंट इकोनॉमिक इवेंट हुए हैं उन इवेंट्स पर हम चर्चा करेंगे। सभी आर्थिक घटनाक्रम पर बात नहीं होगी, सिर्फ उन्हीं आर्थिक घटनाक्रमों पर हमारी चर्चा सीमित रहेगी जो हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं। सबसे पहला कंटेंट आधारित है मौद्रिक नीति पर, मौद्रिक नीति समीक्षा पर। वित्तीय वर्ष 2022-23 का यह सबसे पहला मॉनेटरी पॉलिसी है, सबसे पहले मौद्रिक नीति है और इस मौद्रिक नीति में बहुत सारे इंपॉर्टेंट निर्णय लिए गए हैं, बहुत सारे संकेत दिए गए हैं कि आगे चलकर हमारे अर्थव्यवस्था का स्वरूप किस प्रकार से होने वाला है। उन सभी इंपॉर्टेंट इंडिकेटर्स पर, निर्णय पर, डिसीजन पर हम बात करेंगे, लेकिन उसके पहले ये समझना ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि आखिर ये मॉनेटरी पॉलिसी होता क्या है, ये मौद्रिक नीति का आशय क्या है। अगर हम यही नहीं समझेंगे तो इसके इंपॉर्टेंस को नहीं समझ पाएंगे। तो पहले यही समझ लेते हैं कि what is monetary policy, मौद्रिक नीति का तात्पर्य क्या है। करंट अफेयर के वीडियो में कई छात्रों का ऐसा कमेंट आता है कि स्लाइड को इंग्लिश में करें, और अगर इंग्लिश में करते हैं तो कमेंट आता है कि स्लाइड को हिंदी में करें। देखिए, स्लाइड को हिंदी और इंग्लिश दोनों में मिक्स फॉर्मेट में रखने का मैं प्रयास किया हूं, लेकिन जब मैं चीजों को एक्सप्लेन करूंगा तो ये पूरा प्रयास करूंगा, पूरी कोशिश करूंगा कि दोनों ही माध्यम का संतुलन बनाऊं, बैलेंस बनाऊं, हिंदी और इंग्लिश दोनों का ही। और हमारा भी ध्यान पहले होना चाहिए चीजों को समझने में, और लैंग्वेज बैरियर नहीं हो सकता समझने के लिए। आगे बढ़ते हैं। मौद्रिक नीति का मतलब क्या? What is monetary policy? मौद्रिक नीति एक ऐसी नीति है जो मूल्य स्थिरता और आर्थिक वृद्धि के दोहरे उद्देश्य के लिए मुद्रा आपूर्ति को नियंत्रित करना बताती है। किस किस के लिए मुद्रा आपूर्ति को नियंत्रित करना है? मनी सप्लाई को कंट्रोल करना है। दो ऑब्जेक्टिव मैंने बताया। पहला ऑब्जेक्टिव क्या है? Price stability. Board में लिखते भी चलते हैं, मूल्य स्थिरता अर्थात प्राइस स्टेबिलिटी, और दूसरा क्या है? इकोनॉमिक ग्रोथ, आर्थिक वृद्धि। मूल्य स्थिरता और आर्थिक वृद्धि के दोहरे उद्देश्य के लिए मनी सप्लाई या मुद्रा आपूर्ति को नियंत्रित करना ही मौद्रिक नीति कहलाता है। जरा समझ लेते हैं। अगर मुद्रा स्फीति है अर्थात इन्फ्लेशन है, अगर इन्फ्लेशन है, इसका क्या तात्पर्य है कि बाजार में डिमांड ज्यादा है, मांग ज्यादा है। मांग ज्यादा क्यों होगा? क्योंकि बाजार में मुद्रा आपूर्ति अधिक है।
क्लियर है? एक कारण ये होता है, इसके अलावा भी कुछ कारण होते हैं, जैसे कि अगर सप्लाई रुका हुआ है तो भी इन्फ्लेशन होगा, तो वह कॉस्ट पुश इन्फ्लेशन कहलाता है और ये डिमांड पुल इन्फ्लेशन कहलाता है। लेकिन सामान्य तौर से आप इन्फ्लेशन जब होता है तो उसे ये माना जाता है कि कीमत बढ़ी हुई है क्योंकि लोगों के पास पैसे थोड़े से ज्यादा आ रहे हैं, मुद्रा आपूर्ति थोड़ी ज्यादा हो गई है और बाजार में मांग होने की वजह से कीमत बढ़ी हुई है। क्लियर है? तो अगर इस बढ़े हुए इन्फ्लेशन को अगर कम करना हुआ तो क्या करना चाहिए? कम करना अगर है तो हमें जो समस्या हुई है, जो समस्या के कारण है, उसी कारण में प्रहार करना चाहिए। मतलब कि अगर मांग के बढ़ने से मुद्रा स्फीति बढ़ी है तो मांग को क्या करना होगा? कम करना होगा। और मांग कम कब होगा? अगर मांग बढ़ा मुद्रा आपूर्ति बढ़ने की वजह से तो मांग कम हो जाएगा मुद्रा आपूर्ति या मनी सप्लाई के कम होने की वजह से। क्लियर है? लेकिन जब यह मुद्रा आपूर्ति बहुत ज्यादा कम हो जाती है, ध्यान से समझिएगा, जब यह मुद्रा आपूर्ति बहुत ज्यादा कम हो जाती है और मांग कम हो जाती है तो इसका एक प्रभाव यह भी पड़ता है कि अर्थव्यवस्था में उत्पादन कम होने लगता है, और उत्पादन अगर कम होगा तो देश की जीडीपी गिरने लगेगी, और अगर देश की जीडीपी गिरी तो आप ये मान सकते हैं कि हमारी जो वृद्धि है वह वृद्धि धीमी हो गई है या वृद्धि कम हो रही है। क्लियर है? तो अगर इन्फ्लेशन बढ़ा हुआ है और इस बढ़े हुए इन्फ्लेशन को कम करना है तो मुद्रा आपूर्ति को कम करना चाहिए सामान्यतः। लेकिन अगर मुद्रा आपूर्ति कम हो रही है तो उससे यह भी संभावना है कि वृद्धि भी क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। तो मौद्रिक नीति का उद्देश्य क्या है? मौद्रिक नीति का उद्देश्य यह है कि मुद्रा आपूर्ति इतना बनाकर रखो कि जरूरत से ज्यादा मुद्रा स्फीति ना हो, और इतना बनाकर रखो कि जरूरत से ज्यादा या जरूरत से अधिक ये वृद्धि भी कम ना हो। मतलब एक संतुलन बनाए रखने की कहानी है मौद्रिक नीति। मुद्रा आपूर्ति को नियंत्रित करो, बहुत ज्यादा ना हो जाए जिससे इन्फ्लेशन हो जाए, और बहुत कम ना हो जाए जिससे आर्थिक वृद्धि कम हो जाए। एक संतुलन बना रहना चाहिए जिससे एक ठीक ठाक स्तर का, ठीक ठाक दर का मुद्रा स्फीति भी बना रहे और आर्थिक वृद्धि भी बढ़िया बना रहे। यह मौद्रिक नीति का उद्देश्य होता है। लेकिन कई बार प्राथमिकताओं के आधार पर मुद्रा स्फीति और आर्थिक वृद्धि में से किसी किसी को प्राथमिकता दे दी जाती है, ज्यादा इंपॉर्टेंस दिया जाता है। जैसे वर्तमान परिप्रेक्ष्य में अगर हम देखें तो कोरोना की वजह से जो लॉकडाउन लगा, इस लॉकडाउन की वजह से हमारे देश की जो वृद्धि है वो थोड़ी सी धीमी हो गई है।
या हो गई थी, अभी तो ठीक ठाक मामला बन रहा है, ठीक ठाक कंडीशन चल रही है। वृद्धि कम हो गई थी। अब इस वृद्धि जो कम हुई है, जो ग्रोथ रेट हमारा डाउन हुआ है, इसे ऊपर उठाने के लिए क्या करना होगा? अगर वृद्धि कम हो गई है तो इसे ऊपर उठाने के लिए क्या करना होगा? डिमांड बढ़ाना होगा। क्योंकि अगर डिमांड बढ़ेगा तो डिमांड बढ़ने से क्या बढ़ेगा? प्रोडक्शन बढ़ेगा। लेकिन डिमांड कब बढ़ेगा? जब मुद्रा आपूर्ति बढ़ाई जाएगी। तो हमारे देश की जीडीपी अगर कम हो रही है, वृद्धि अगर कम हो रही है, तो उसका समाधान क्या है? डिमांड को बढ़ाना। डिमांड बढ़ाओगे तो उत्पादन बढ़ेगा, और डिमांड कब बढ़ेगा? जब आप मुद्रा आपूर्ति को बढ़ाओगे। तो प्रोडक्शन बढ़ाने के लिए मुद्रा आपूर्ति को बढ़ाया जा रहा है। लेकिन अगर मुद्रा आपूर्ति बढ़ेगा तो प्रोडक्शन तो बढ़ेगा, लेकिन अपने साथ में क्या लेकर आएगा? इन्फ्लेशन भी लेकर आएगा। तो अभी जो वर्तमान परिप्रेक्ष्य में हम मौद्रिक नीति का स्वरूप देख रहे हैं वो कुछ ऐसा ही दिख रहा है, जहां पर महंगाई बहुत ज्यादा बढ़ी हुई है। नींबू की कहानी आप लोग सामान्य तौर पर सुन रहे होंगे, मीम्स देख रहे होंगे, सोशल मीडिया में काफी ये अभी प्रचलन में है कि नींबू का कीमत कितना हो गया, जिसके पास नींबू है वो बहुत ज्यादा अमीर व्यक्ति हो गया, एक्सेट्रा एक्सेट्रा प्रकार के मीम चल रहे हैं सोशल मीडिया में, और आप अवगत होंगे क्योंकि युवा वर्ग सोशल मीडिया में एक अच्छा खासा समय जरूर व्यतीत करता है। तो महंगाई बहुत ज्यादा बढ़ी हुई दिख रही है और वह अभी अर्थव्यवस्था की मांग भी है, ऐसा मान सकते हैं। क्यों? क्योंकि अभी प्राथमिकताओं में क्या है? उत्पादन को बढ़ाना। और अगर इस उत्पादन के बढ़ने से मुद्रास्फीति बढ़ रही है तो ठीक है, ज्यादा प्रायोरिटी पर क्या है? प्रोडक्शन। क्लियर है? चलिए, ये एक बेसिक कंसेप्ट के बाद, इस स्टैटिक कंसेप्ट को समझने के बाद हम कंटेंट पर चलते हैं और कंटेंट में समझते हैं। ठीक है, जो मौद्रिक नीति समीक्षा आई, जो ये पॉलिसी रिपोर्ट आई, रिव्यू रिपोर्ट आई, उसमें क्या कहा गया है? लगातार 11वीं बार भारतीय रिजर्व बैंक आरबीआई ने अपनी नवीनतम मौद्रिक नीति में मुख्य नीति दरें रेपो दर को 4% पर ही अपरिवर्तित रखने का निर्णय लिया है। 4% पर ही रेपो रेट रहेगा, ऐसा निर्णय लिया गया है। और यह जो 4% का रेपो रेट है, यह एक प्रकार का कम पॉलिसी रेट है, या फिर आप ये कह सकते हैं थोड़ा सा निचले स्तर पर यह रेपो रेट का दर दिख रहा है। रेपो रेट 4%, जरा हम पहले यहां पर आ जाते हैं, फिर उसके बाद लौट के वापस आएंगे। Repo rate 4%, reverse repo rate 3.35%, marginal standing facility सीमांत स्थायी सुविधा 4.2%, बैंक दर 4.2%। रेशियोज भी होते हैं जिसमें है सीआरआर और एसएलआर। सीआरआर है 4% और एसएलआर है 18%।
जरा दो दो लाइन में इन सारी चीजों को समझने का कोशिश करते हैं। रेपो रेट, रेपो रेट किसे कहते हैं? यह वह दर होती है जिसमें आरबीआई वाणिज्यिक बैंकों को उधार देती है। तो अगर यह ब्याज दर कम होगा तो बैंक सस्ते ब्याज दर की लालच में आरबीआई से अधिक ऋण लेंगे, उधार लेंगे। और अगर वाणिज्यिक बैंकों को सस्ते ब्याज दरों पर ऋण मिलेगा तो सस्ते में ही वो आगे बढ़ाएंगे, और अगर वह सस्ते में आगे बढ़ाएंगे तो लोग ज्यादा उधार लेंगे, और अगर लोग ज्यादा उधार लेंगे तो मुद्रा आपूर्ति बढ़ेगी, जिससे जीडीपी बढ़ेगी। तो अगर प्रोडक्शन को प्रायोरिटी पर रखना है, प्राथमिकता में रखना है, तो रेपो रेट को कम रखना होगा, जिससे अधिक ऋण हो, बाजार में अधिक ऋण जाए, मुद्रा आपूर्ति बढ़े, मांग बढ़े और देश की जीडीपी आगे बढ़े। ये अभी आप देख रहे होंगे कि रेपो रेट कम साइड में चल रहा है। सामान्यतः 6% 8% पर चला करता है, लेकिन अभी प्राथमिकता मुद्रा आपूर्ति को बढ़ाना है तो लगातार 11वीं बार 4% ही रखा गया है, 11वीं बार। और ये जो मॉनेटरी पॉलिसी रिपोर्ट होती है वो बाई मंथली होती है, हर 2 महीने पर आती है, तो 11वीं बार तो मतलब आप 22 महीने का मामला समझ लें। रिवर्स रेपो रेट क्या होता है? यह वह दर होती है जिस दर पर आरबीआई वाणिज्यिक बैंकों से उधार लेती है, मतलब रेपो रेट का उल्टा। रेपो रेट में वाणिज्यिक बैंक उधार ले रहे थे और रिवर्स रेपो रेट में आरबीआई उधार ले रही है। और अगर आप इसे देखें तो इसे अगर कम रख दिया गया, इसे अगर कम रखा जाएगा तो क्या होगा? बैंक आरबीआई को उधार नहीं देंगे। क्यों? क्योंकि उनको रिटर्न बहुत कम मिलेगा। तो उनके पास जो अधिशेष राशि है वाणिज्यिक बैंकों के पास, वह आरबीआई की तरफ नहीं बढ़ाएंगे, बल्कि वो लोगों की तरफ बढ़ाएंगे, बाजार में बढ़ाएंगे, क्योंकि आरबीआई की तुलना में उन्हें अधिक ब्याज वहां से मिल सकता है, अधिक लाभ वहां से मिल सकता है, जिस वजह से फिर से मुद्रा आपूर्ति बाजार में बढ़ेगी और देश की जीडीपी बढ़ेगी मांग के बढ़ने की वजह से। क्लियर है? मार्जिनल स्टैंडिंग फैसिलिटी क्या होता है? ये एक ऐसी फैसिलिटी है, एक ऐसी सुविधा है कि अगर आप रेपो रेट से उधार ले चुके हैं और सारे कोलेटरल या सिक्योरिटी, आसान शब्दों में आप समझ सकते हैं, अगर वो खत्म हो गए हैं तो तत्काल के लिए, कम अवधि के लिए आप इस सुविधा का इस्तेमाल कर सकते हैं। बैंक रेट क्या होगा? ये भी वही एक दर होगा जिस दर पर आरबीआई वाणिज्यिक बैंकों को उधार देती है। तो अब आप कहेंगे सर पॉलिसी रेट मतलब रेपो रेट और बैंक रेट में क्या अंतर हुआ? तो रेपो रेट अल्प अवधि की कहानी है, 7 दिन 14 दिन की कहानी है, और बैंक रेट दीर्घ अवधि की कहानी है, 1 साल से ऊपर, 5 साल, 10 साल, 20 साल की कहानी है। सीआरआर क्या है? ये एक प्रकार का आरक्षित अनुपात है। कैसा आरक्षित अनुपात होगा? नगद आरक्षित अनुपात, कैश रिजर्व रेशियो। अर्थात यह जो दर होती है इस दर के अनुपात में वाणिज्यिक बैंकों को कैश के फॉर्म में कुछ आरबीआई के पास में जमा करना होता है। और एसएलआर क्या होता है? ये इतने प्रतिशत, 18% के अनुपात का कुछ राशि तरलता के आधार पर लिक्विड फॉर्म में बैंकों को अपने पास में रखना होता है। इसके ऊपर ज्यादा डिटेल अब नहीं जाते। आगे बढ़ते हैं कि और क्या क्या बात हुई है इस मॉनेटरी पॉलिसी रिपोर्ट पर। ठीक है, रेपो दर कम किया गया है, कम रखा गया है, मतलब बढ़ाया नहीं गया है, पहले से कम था, लगातार 11वीं बार इसे कम रखा गया है। लेकिन यह भी बोला गया है कि भैया अब ये जो हम कम रख रहे थे ये अब ज्यादा दिन नहीं चलेगा। क्लियर है? आगे हम समझेंगे। इस मॉनेटरी पॉलिसी रिव्यू में और कौन कौन सी बातें ध्यान देने वाली है। सबसे पहली बात कि इस मॉनेटरी पॉलिसी में भारत के ग्रोथ रेट को कम किया गया है, जो अनुमान है उसे कम किया गया है। वित्तीय वर्ष 2022-23 के लिए पहले अनुमान लगाया गया था 7.8% और अब इस अनुमान को कम कर दिया गया है, 7.2% कर दिया गया है। पहले जीडीपी ज्यादा अच्छे वृद्धि दर से बढ़ेगी ऐसा माना गया था, लेकिन अब उसे कम कर दिया गया है। मन में सवाल आया कि ऐसा क्यों कर दिया गया है, तो उसके पीछे कारण दिया गया है क्या, रशिया और यूक्रेन के बीच होने वाला वॉर। इस पर इन दोनों देशों के बीच जो जंग चल रहा है उसकी वजह से क्रूड ऑयल की कीमत बढ़ गई है, कच्चे तेल की कीमत बढ़ गई है, और जो वस्तुएं एक देश से दूसरे देश जाते हैं उसकी भी कीमत बढ़ गई है, क्योंकि सप्लाई साइड ब्लॉक हो गया है। अब अगर सप्लाई साइड ब्लॉक हो जाएगा, तेल की कीमत बढ़ जाएगी, तो जाहिर सी बात है कि अगर कच्चे तेल की कीमत बढ़ती है तो देश में व्याप्त सभी वस्तुओं पर कीमत बढ़ने ही वाली है, क्योंकि ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट बढ़ता है और उसकी कीमत बढ़ जाएगी। तो एक तरफ तो आप इन्फ्लेटेड रेट रख रहे थे क्योंकि डिमांड बढ़ाना था, लेकिन ये किस तरह का इन्फ्लेशन हो गया जो आपके इच्छा के अनुसार नहीं था, आप इसे नहीं चाहते थे कि ऐसा बढ़े। और इस तरह से अगर इन्फ्लेशन बढ़ेगा तो जाहिर सी बात है कि अब मुद्रास्फीति या इन्फ्लेशन अपने एक हेल्दी लिमिट रेट से आगे बढ़ जाएगा। तो मुद्रास्फीति अर्थव्यवस्था की डिमांड होती है, जरूरत होती है, मांग होती है, लेकिन एक सीमित दर में। और अगर सीमित दर से अधिक मुद्रास्फीति की दर बढ़े तो वह देश के लिए हानिकारक होती है। क्यों? क्योंकि लोग अब उसे खरीद नहीं पाएंगे, वस्तु खरीदेंगे नहीं, तो बाजार में डिमांड कम होगा। और अगर बाजार में डिमांड कम होगा तो आपको पता है कि क्या होगा, डिमांड अगर कम होगा तो जीडीपी डाउन होगी, इसलिए जीडीपी को डाउन कर दिया गया कि भाई जो हम अजम्पशन किए थे उससे क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। क्यों? क्योंकि इस वॉर की वजह से ये सारी दिक्कतें आ रही हैं। आगे बढ़ते हैं, और क्या बात हुई, एक नई प्रकार की फैसिलिटी के बारे में जानकारी दी गई, एक नया टूल, जैसे repo rate, reverse repo rate, CRR, वैसे ही अगला क्या आ चुका है, एक स्टैंडिंग डिपॉजिट फैसिलिटी। और ये स्टैंडिंग फैसिलिटी डिपॉजिट का जो रेट है अभी तय किया गया है 3.75%, या फिर आप ये कह सकते हैं कि जो भी रेपो रेट होगा, जो भी रेपो दर होगा, उससे 0.25% कम होगा। तो 4% है तो ये कितना होगा, 3.75%। ये क्या है? तो ये भी एक दर है जिसमें आरबीआई वाणिज्य बैंक से पैसा लेगी। तो सर रिवर्स रेपो रेट भी तो वही आप कह रहे थे, लेकिन रिवर्स रेपो रेट में जब आरबीआई बैंकों से पैसे लेगी तो उसके बदले में कुछ कोलेटरल देगी। स्टैंडिंग डिपॉजिट फैसिलिटी में कोलेटरल या सिक्योरिटी देने की जरूरत नहीं पड़ेगी। क्लियर है? ठीक, बस यही अंतर है। और टेक्निकल अंतर बहुत सारे होंगे, लेकिन वो टेक्निकल अंतर हमें समझना, हमें पढ़ना जरूरी नहीं है। हमें एग्जाम निकालना है, रिसर्च नहीं करना है। चलिए, स्टैंडिंग डिपॉजिट फैसिलिटी को लाया गया, यह एक एडिशनल टूल है लिक्विडिटी अब्जॉर्ब करने के लिए। लिक्विडिटी अब्जॉर्ब करने का मतलब क्या है? वही मुद्रा आपूर्ति को मार्केट से बाहर खींचना। और अभी पूरे देश में लगभग 8 लाख करोड़ रुपए अधिक घूम रहे हैं। To suck out surplus liquidity of 8.5 lakh crore from the financial system which is fueling inflation. तो 8.5 लाख करोड़ की राशि जो इन्फ्लेशन को और बढ़ा रही है, उसे बाजार से खींचने के लिए एक नए टूल की आवश्यकता पड़ती है और उसे लाया गया है, और वो क्या है? Standing deposit facility. चलिए आगे समझते हैं। Signalling shift in policy stance, अर्थात ये सिग्नल दिया गया है, ये संकेत दिया गया है कि जो अभी हमारा अप्रोच था उदारवादी नीति वाला कि ब्याज दरों को कम करो, मुद्रा आपूर्ति को बढ़ाओ, इससे हम अब पीछे हट सकते हैं।
मतलब अब ऐसी स्थिति बन सकती है कि हम ब्याज दरों को बढ़ाने लगे। क्या अब जीडीपी प्राथमिकता में नहीं है? प्राथमिकता में अभी भी है, लेकिन अब इन्फ्लेशन बहुत ज्यादा बढ़ रहा है। और मैंने क्या कहा था कि मौद्रिक नीति संतुलन की कहानी है, तो जीडीपी को फोकस में तो रखे थे, लेकिन जीडीपी को फोकस में रखने के चक्कर में जो ब्याज दरों को आपने कम रखा है और बाकी जो अंतर्राष्ट्रीय स्तर के जो प्रभाव पड़ रहे हैं, इनकी वजह से अब बहुत ज्यादा इन्फ्लेशन बढ़ने लगा है, जो शायद अब चिंता का विषय हो जाएगा। इसलिए अब अप्रोच में बदलाव की आवश्यकता है। उदारवादी नीति से अब कठोर नीति की तरफ हम शिफ्ट कर सकते हैं, ऐसे संकेत दिए गए हैं। क्या संकेत दिए गए हैं? There is a possibility of a hike in its key policy rate. ऐसी संभावना है कि पॉलिसी रेट में अब बढ़ोतरी होगी। अगर बढ़ोतरी होगी, इसका क्या मतलब है? महंगे में उधार लेंगे वाणिज्यिक बैंक तो महंगे में आगे बढ़ाएंगे, मतलब हमारे तक, और हम महंगे में उधार लेंगे नहीं तो बाजार में मुद्रा आपूर्ति पहुंच बढ़ेगी नहीं, और बढ़ेगी नहीं तो मार्केट में डिमांड कम होगा, और डिमांड कम होगा तो इन्फ्लेशन कंट्रोल होगा। ठीक है। RBI has hiked its inflation forecast from 4.5% projected earlier to 5.7%। मतलब पहले माना गया था कि वित्तीय वर्ष 2022-23 के लिए इन्फ्लेशन का जो रेट होगा वो मात्र 4.5% होगा, लेकिन अब परिस्थिति कुछ अलग दिख रही है, और परिस्थिति कितनी है कि भाई ज्यादा होगा। कितना होगा? 5.7% होगा। और लेकिन ये भी जो अपर बैंड है इन्फ्लेशन का 6% उससे कम ही है। बैंड कहने का तात्पर्य क्या है? माना यह जाता है कि मुद्रास्फीति की जो सबसे हेल्दी रेट होगी वह कितनी होगी? 4% प्लस माइनस 2%, अर्थात 2 से लेकर 6% तक की मुद्रास्फीति अगर है तो ठीक बात है, लेकिन आइडियल स्टेज क्या है? 4%। तो अपर बैंड कितना है? 6%, उस 6% के अपर बैंड से भी कम रहेगा ऐसा बोला गया है। बढ़ा तो है, बढ़ेगा ऐसा माना तो गया है, लेकिन अपर बैंड से कंपैरेटिवली कम रहेगा। क्लियर है? चलिए अब कुछ हम अप्रोच के बारे में समझ लेते हैं। जैसे मैंने कहा कि आरबीआई ने संकेत दिए हैं, ठीक है, और ये बहुत ज्यादा ब्लर हो रहा है ऐसा मैं मानकर चल रहा हूं, तो ये स्क्रीन में आपको चीजें क्लियर दिखी, इसलिए इसका जो ब्राइटनेस है उसे मैंने थोड़ा सा कम किया है। एक्चुअल में हम समझने वाले हैं कि आरबीआई या जो मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी है जब नीतिगत दर लाती है तो अपने अप्रोच को दर्शाती है, जिसे स्टेंस कहा जाता है। जैसे अभी थोड़ी देर पहले मैंने कहा कि ये संकेत दिए जा रहे हैं कि आगे चलकर दरों को बढ़ाया जाएगा, तो ये जो संकेत हैं कि आगे चलकर दर बढ़ेंगे, ये संकेत आखिर किस तरीके से बताए जाते हैं, तो वह तरीकों पर हम बात करने वाले हैं, जैसे स्टेंस कहा जाता है। जब भी समीक्षा आती है तो ये बताया जाता है कि हम इस समीक्षा को किस तरह का अप्रोच रखे हैं, इस समीक्षा में हमारा अप्रोच क्या होगा। जिसमें पहला अप्रोच मान लो फॉर एग्जांपल कहा गया कि हम अकोमोडेटिव अप्रोच रखने वाले हैं। क्लियर है? तो अकोमोडेटिव अप्रोच कहने का क्या तात्पर्य होगा? एक उदार नीति अवधि के दौरान ब्याज दरों में कटौती होती है। तो अकोमोडेटिव अप्रोच, स्टेंस या उदारवादी नीति ये क्या होती है? जब भी आरबीआई या मॉनेटरी पॉलिसी अपने रिपोर्ट में ये कहे कि हम ये स्टेंस लेते हैं, अकोमोडेटिव स्टेंस लेते हैं, इसका मतलब ये है कि वो बता रहे हैं कि हम ब्याज दर में कटौती करेंगे। उदारवादी नीति होगी, तरलता बाजार में बढ़ाई जाएगी, मुद्रा आपूर्ति बढ़ेगी, मांग बाजार में बढ़ाई जाएगी। तो अभी जो लगातार 11वीं बार जो रेपो रेट को मात्र 4% पर रखा गया है, एक नीचे वाले स्तर पर रखा गया है, ये अकोमोडेटिव स्टेंस का ही एक परिणाम है। क्लियर है? जब विकास को नीतिगत समर्थन की आवश्यकता होती है तब मुद्रा स्फीति तत्काल चिंता का विषय नहीं रहती। जैसा कि मैंने आपको बताया कि जब प्राथमिकता विकास होगा, आर्थिक वृद्धि होगी, तब मुद्रा स्फीति तत्काल चिंता का विषय नहीं रहती। तब केंद्रीय बैंक द्वारा आमतौर पर एक समायोजन नीति अपनाई जाती है, अर्थात वही ब्याज दरों में कटौती करती है। चलिए, और अगर पॉलिसी लाने पर कह दिया जाए कि हम न्यूट्रल स्टैंस लेते हैं, अर्थात तटस्थ है, हमारी नीति में अप्रोच जो है तटस्थ है, इसका क्या तात्पर्य है? इससे पता चलता है कि केंद्रीय बैंक या तो दरों में कटौती कर सकता है या दर बढ़ा सकता है। न्यूट्रल से ही आप समझ पा रहे होंगे, ना तो हम इस तरफ जाने वाले हैं ना उस तरफ जाने वाले हैं, हम कोई भी ऐसा संकेत नहीं दिया जाता कि हम किस तरफ जाएंगे। आगे चलकर ब्याज दरों को बढ़ाया भी जा सकता है, घटाया भी जा सकता है। अगर न्यूट्रल स्टेंस कह दिया जा रहा है तो इसका आशय यही होता है कि ये न्यूट्रल है, आगे कुछ भी हो सकता है। यह रुख आमतौर पर तब अपनाया जाता है जब नीतिगत प्राथमिकता मुद्रास्फीति और विकास दोनों मामलों में समान होती है। तो जब अकोमोडेटिव कब अपनाया जाएगा? जब प्राथमिकता आर्थिक वृद्धि होगी। और न्यूट्रल कब अपनाया जाएगा? जब दोनों की समान प्राथमिकता बनी हुई है, तब ये न्यूट्रल स्टेंस रखा जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। हॉकिश नीति। हॉकिश नीति क्या होता है? केंद्रीय बैंक की सर्वोच्च प्राथमिकता मुद्रा स्फीति को कम करना हो जाता है। जब मुद्रा स्फीति बहुत ज्यादा बढ़ जाती है तब यह हॉकिश अप्रोच स्टेंस रखा जाता है। इस स्टेंस में क्या किया जाता है? काफी अग्रेसिव तरीके से मुद्रा आपूर्ति को कम करने के लिए ब्याज दरों को बढ़ाया जाता है अग्रेसिव तरीके से। हर एक स्टेंस पर, हर एक नीति पर ब्याज दरों को बढ़ाया जाएगा ताकि मुद्रा आपूर्ति कम हो जाए। यह नीति भी सख्त मौद्रिक नीति का ही संकेत देती है। तो अब मान लो कोई पॉलिसी आई और उसमें कह दिया जाए कि अब हम हॉकिश स्टेंस ले रहे हैं, इसका तात्पर्य यह है कि अब धड़ाधड़ और अच्छी मात्रा में अच्छे स्तर का ब्याज दर बढ़ाया जाएगा क्योंकि मुद्रास्फीति नियंत्रित करनी है। चलिए आगे बढ़ते हैं। फिर आता है कैलिब्रेटेड टाइटनिंग। कैलिब्रेटेड टाइटनिंग, इसमें भी ब्याज दरों को बढ़ाया जाता है लेकिन उतना अग्रेसिव नहीं होता, कैलिब्रेटेड तरीके से बढ़ाया जाता है। रेपो दर में कटौती तालिका से बाहर रहती है। इसका तात्पर्य यह है कि रेपो दर कम नहीं किया जाएगा, बढ़ाया जाएगा। इसका मतलब यह है कि केंद्रीय बैंक हर नीति बैठक के दौरान दर में वृद्धि नहीं करता है, लेकिन समग्र नीतिगत रुख दर वृद्धि की ही ओर झुका होता है। अर्थात ब्याज दरों में बढ़ोतरी की जाएगी लेकिन उतने अग्रेसिव तरीके से नहीं जितने अग्रेसिव तरीके से हॉकिश स्टेंस में किया जाएगा। इसमें थोड़ा सा मध्यम मार्ग अपनाया जाएगा। ब्याज दर को बढ़ाया तो जाएगा लेकिन अचानक से बहुत ज्यादा नहीं बढ़ाएंगे, थोड़ा थोड़ा बढ़ाएंगे और धीरे धीरे करके बढ़ाएंगे। एक ही पॉलिसी पर 2% का नहीं बढ़ा देंगे, थोड़ा थोड़ा 0.4, 0.3, 0.5 ऐसा बढ़ाएंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और कुछ इंपॉर्टेंट कंटेंट और हैं उस पर भी हम डिस्कस कर लेते हैं। इसमें बहुत ज्यादा स्टैटिक पार्ट नहीं है। भारत ने सबसे अधिक वार्षिक व्यापारिक निर्यात हासिल किया है। वार्षिक व्यापारिक निर्यात हासिल किया है, निर्यात सबसे ज्यादा हासिल हुआ है भारत वार्षिक स्तर पर। सर्वकालिक उच्च वार्षिक व्यापारिक निर्यात प्राप्त किया है। यह वित्त वर्ष 2020-21 के 291.81 बिलियन अमेरिकी डॉलर की तुलना में 43.18% अधिक है। कितना है अभी 21-22 में? 417.81 बिलियन अमेरिकी डॉलर। यहां पर हम इसे जरा देख भी लेते हैं। अच्छा, ये इंपॉर्टेंट क्यों है, मतलब इसे हमने इंपॉर्टेंस क्यों दिया है? देखिए, अगर एक्सपोर्ट बढ़ेगा, अगर निर्यात बढ़ेगा तो चालू खाता घाटा कम होगा, और अगर चालू खाता घाटा कम होगा तो हमारा रुपया मजबूत होगा, स्ट्रांग होगा डॉलर के मुकाबले, और उसकी एक अलग बहुत ही विस्तृत सकारात्मक प्रभाव अर्थव्यवस्था में पड़ेगी। चलिए आगे बढ़ते हैं।
2021-23 की पहली छमाही में 8.45 लाख करोड़ रुपए का उधार लेगी भारत सरकार। वित्तीय वर्ष 2022-23 में 14.31 लाख करोड़ रुपए उधार लेना है अनुमानित है, और उस उधार का लगभग 60% वित्तीय वर्ष के पहले 6 महीनों में पूरा किया जाएगा। क्लियर है? अब आप लोगों के लिए एक होमवर्क मैं देना चाहूंगा। अगर सरकार उधार बहुत ज्यादा लेगी तो आपको यह बताना है किस प्रकार का घाटा अधिक होगा। क्लियर है? और जब आप ये उत्तर पा जाएंगे किस प्रकार का घाटा अधिक होगा, तो जवाब देना है कि अर्थव्यवस्था में उस घाटे से क्या प्रभाव पड़ेगा, प्रभाव क्या पड़ेगा। ज्यादा कॉम्प्लिकेट नहीं करता, सीधा ये बताता हूं कि उधार अगर ज्यादा बढ़ेगा तो राजकोषीय घाटा बढ़ेगा। आप बस ये बता दें कमेंट सेक्शन में कि राजकोषीय घाटा बढ़ने से अर्थव्यवस्था में क्या प्रभाव पड़ेगा। क्लियर है? तो इतना ही कंटेंट हम डिस्कस करते हैं इस वीडियो में। अगले सप्ताह के आर्थिक घटनाक्रम पर आधारित करंट अफेयर वीडियो लेकर मैं फिर से आप लोगों के सामने उपस्थित रहूंगा। तब तक के लिए take care, good bye and thank you.